दोस्तों, ये खड़ी है आप लोगों के सामने brand new Bajaj Pulsar 125। दोस्तों, बजाज pulsar 125 इंडियन मार्केट की एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर बाइक है और बहुत ही ज़्यादा लोग इसे पसंद करते हैं। आज के इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक के बारे में डिटेल में आपको मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। और अगर दोस्तों आप लोग इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं कोशिश करूँगा कि आपको जितना भी बताऊँ, कोशिश करूँ आपको बहुत अच्छी तरीके से इस बाइक के बारे में बताऊँ। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। दोस्तों सबसे पहले बात कर ले pulsar 125 के प्राइस के बारे में। देखिए 125 में भी आपको तीन चार मॉडल मिलते हैं। ये आपका जो मॉडल है दोस्तों, ये आपका कार्बन फाइबर सिंगल डिस्क यानी कि नॉन स्प्लिट वाला मॉडल है। सिंगल डिस्क के साथ ही आती है 125, लेकिन ये नॉन स्प्लिट सीट वाली मॉडल है। ये आपको दोस्तों एक्स शोरूम प्राइस आते थे लगभग 92,000, जी हाँ बयानवे हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। अगर मैं बात करूँ इसकी Onroad प्राइस के बारे में तो पहले आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा, हर एक स्टेट एंड सिटी में Onroad प्राइस में फ़र्क होता है क्योंकि हर एक स्टेट के R T O insurance charges में फ़र्क होता है। अभी हाल फिलहाल में ये हमारे यहाँ दोस्तों Onroad प्राइस आ रही है लगभग वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड, एक लाख दस हज़ार, sorry one lakh ten thousand rupees के आसपास की है हमारे यहाँ Onroad प्राइस मिल रही है। अब आप लोगों का दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। चलिए आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के डिटेल रिव्यू में, इस बाइक के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए आपको बताना चाहूँगा दोस्तों सबसे पहले इसकी फ्रंट लाइट के बारे में। तो फ्रंट में इसमें आपको नॉर्मल जो है हेलोजन लाइट आपको इसमें देखने को मिलेगा। हालांकि इसमें एलईडी की ज़रूरत है भी नहीं 125 के हिसाब से, ठीक है, बट अगर मैं एसपी से कंपेयर करूँ तो कभी-कभी लगता है कि नहीं भाई इसमें भी कंपनी को एलईडी दे देना चाहिए। बाकी आपका क्या कहना है इस बात में आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताना, आपको क्या लगता है एलईडी की ज़रूरत है या फिर नहीं है। हालांकि हेलोजन भी काफ़ी अच्छी लाइट होती है भाई और लो मेंटेनेंस होती है, ठीक है, हेलोजन भी जो है काफ़ी अच्छी निकल कर आ जाती है। फ्रंट में आपको जो टनल सिंगल लैम्प है दोस्तों, आपको नॉर्मल बल्ब देखने को मिलेंगे, टनल सिंगल लैम्प इसमें आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे और इसका लुक एंड डिज़ाइन भी जो है हमें बहुत अच्छा मिल जाता है। उसके बाद मैं बात करूँ दोस्तों फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में इसमें आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है। सस्पेंशन की जो क्वालिटी दोस्तों वो भी आपको इसमें बहुत तगड़ी देखने को मिल जाती है। फ्रंट में आपको 1800 के आसपास का टायर साइज मिलेगा। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको सिंगल डिस्क देखने को मिलता है जो कि टू फोर्टी, दो सौ चालीस एम एम की जो डिस्क प्लेट है कंपनी ने इस बाइक में फ्रंट में यूज़ की है। काफ़ी अच्छी डिस्क प्लेट मिलती है जिसकी ब्रेकिंग आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी, ठीक है। और भाई कोई पर्सनली इसे राइड करा उनका क्या एक्सपीरियंस है वो भी बता सकता है। अब चलते हैं इसके इंजन की तरफ, यानी इसके हार्ट की तरफ। दोस्तों इसमें आपको 124.4 सीसी का air cool four stroke two all twin spark plug single cylinder जो इंजन है वो हमें इस बाइक में देखने को मिलेगा। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये मैक्सिमम पावर में 11.8 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 10.8 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि 125 के हिसाब से दोस्तों इसकी जो पावर एंड टॉर्क है ना आपको बहुत अच्छी देखने को मिल रही है।
और जो भाई आप भी जानते हैं कि भाई 125 बाइक है, उसके हिसाब से आपको पावर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। Cooling system air cooling engine है, फ्यूल सिस्टम में एफआई है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। साथ में आपको मैं क्लियर कर दूँ, इसमें सेल्फ प्लस किक दोनों आपको स्टार्टिंग का ऑप्शन मिल जाता है। ये दोस्तों पाँच गियर के साथ में आएगी बाइक, जी हाँ पाँच गियर के साथ में कंपनी ने इसे दिया इंडियन मार्केट में। और आपको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, इसमें जो है बोर साइज़ इसका अपना मतलब वही फिफ्टी एम एम के आसपास का मिलेगा, फोर्टी नाइन एम एम के आसपास का जो स्ट्रोक साइज़ है हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है। And E twenty B S six normal engine भी आपको इसमें मिल जाएगा। ठीक, चलिए बात करें इस बाइक के mileage एंड परफॉर्मेंस के बारे में। अब दोस्तों mileage ना आपके राइडिंग स्पीड के भी डिपेंड करता है कि आप कैसा राइड करें, बट फिर भी एक ऐसी बाइक है जो आपकी आपको मिनिमम फोर्टी के आसपास का, फिफ्टी के आसपास का mileage देगी। रियर में आपको 125 की यहाँ पे मैचिंग मिल जाती है। रियर में जो टेल लाइट है वो आपको फुल एलईडी टेल लाइट आपको मिल जाएगी, इसमें काफ़ी अच्छी लगती है। Top speed आपको इसकी 110 किलोमीटर पर आवर के आसपास की Top speed आपको मिल जाएगी, मतलब टॉप एंड परफॉर्मेंस भी इस बाइक के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। ठीक, उसके बाद दोस्तों रियर में आप लुक एंड डिज़ाइन तो देख ही पा रहे हैं। रियर का इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है वो भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। कंपनी ने काफ़ी अच्छा लुक एंड काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है दोस्तों इस बाइक का ऑफर किया हुआ है। ठीक है, और भाई पर्सनली मुझे ना ये बाइक बहुत ज़्यादा पसंद है। जी हाँ, ठीक। रियर में दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे आपको जो टायर साइज़ है वो आपको रियर में देख पा रहे हैं हंड्रेड नाइन्टी सौ नब्बे का टायर साइज़ आपको रियर में मिलता है। रियर में जो ब्रेकिंग मिलेगी वो आपको ड्रम ब्रेक मिलती है। रियर में कंपनी ने डिस्क नहीं दी और I think यहाँ पे डिस्क की ज़रूरत है भी नहीं भाई वन ट्वेंटी फाइव के हिसाब से। और रियर में आप देख पा रहे हैं एग्जॉस्ट इसका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बेसिक साउंड करता है, एग्जॉस्ट की क्वालिटी काफ़ी सुपर्ब है। रियर में जो सस्पेंशन मिलते हैं दोस्तों आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर मिलेंगे, जो कि डुअल सस्पेंशन होते हैं, मोनोशॉक सिंगल होते हैं, डुअल सस्पेंशन डुअल शॉकर जिसे हम कहते हैं वो यही सस्पेंशन है। हालांकि इनकी परफॉर्मेंस भी बुरी नहीं होती है, भी काफ़ी अच्छी आपको कंफर्ट राइड ऑफर कर देते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे एक थोड़ा लाइट ऑन करके आपको मैं दिखा देता हूँ, टेल लाइट का एक अंदाज़ा हो जाएगा आपको टेल लाइट का लुक कैसा है। You can see मैंने यहाँ पे ब्रेक मारा हुआ है, टेल लाइट आपको एलईडी मिल रही है, टेल लाइट का लुक एंड डिजाइन है काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको ग्रेवलिस क्वालिटी जो है वो भी आपको बहुत बेहतरीन और बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। सीट में आपको बाइक में सिंगल सीट देखने को मिलता है, स्प्लिट सीट तो नहीं है इसमें, सिंगल सीट है, बट सीट की क्वालिटी बहुत तगड़ी है। ई ट्वेंटी साथ में आपको देख पा रहे हैं फोम क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ग्रेवलिस की क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे देख पा रहे हैं बाइक का टैंक डिजाइन है, जहाँ पे आपको पल्सर की बैचिंग मिलती है और यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की बैचिंग मिलेगी। अब चलते हैं स्पीडोमीटर की तरफ। स्पीडोमीटर में दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो है डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिलता है। जी दोस्तों कंपनी ने इसमें जो है ना fully digital meter finally offer कर दिया है। और इसमें आपको फीचर आप काफ़ी सारे मिलेंगे, लाइक टेकोमीटर है, स्पीडोमीटर है, क्लॉक है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमिक इंडिकेटर है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, ये सारे फीचर आपको इसमें मिल जाएंगे। मतलब फीचर वाइज भी काफ़ी अच्छी हो गई, फीचर लोडेड हो गई है। तो हम काफ़ी दिनों से वेट भी कर रहे थे, ये चीज़ आना चाहिए। स्विचेस में पास से speedometer controller, turn signal left horn, right hand side में इंजन किल स्विच, सेल्फ फर्स्ट स्विच आपको बाइक में मिलेगा। बात करें इसकी डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, दोस्तों इसका ओवरऑल लेंथ है two zero double five M M का, ओवरऑल विड्थ है seven double five M M का, ओवरऑल हाइट है one zero six zero M M का, ग्राउंड क्लियरेंस है वन सिक्सटी फाइव एम एम का।
सीट हाइट है दोस्तों इसकी सात सौ नब्बे एम एम की, व्हील बेस है तेरह सौ बीस एम एम का, कर्वेट है वन फोर्टी के जी का। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको पंद्रह लीटर के आसपास की आपको इस बाइक में मिल जाती है। तो ये था दोस्तों ब्रांड न्यू pulsar 125 का detail specification review. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में, तभी और जय हिंद, वंदे मातरम।